Hello, Good Morning and Welcome Back Friends आप देख रहे हैं Golden Air Education YouTube चेनल आज की इस वीडियो में बात करेंगे 17 नवंबर से रिलेटिड जितने भी important current affair बनती हैं सारे इस वीडियो में complete करेंगे साती काफी सारे extra facts भी यहाँ पर discuss करेंगे सो पूरे lesson को ध्यान से और last तक आप जरूर दिखिएगा इसकी PDF आप डाउलोड कर लिजेगा नीचे वीडियो के description में से साती जो अपना Android application है एक exam ट्रोपर इसका भी link दिया गया है नीचे description में तो इसे भी आप install कर लिजेगा या फिर play store से direct आप install कर सकते हैं तो देखिए सबसे पहले हम बात करेंगे जो last वीडियो के quiz थी आपके लिए कौसन था कि बीते दिनों तामभाकु नियंतरन के छेतर में योगदान के लिए विश्व स्वास्ते संगठन ने किस राज्य की स्वास्ते मंत्राले को प्रुष्कर्थ किया था तो आपका सही आंसर था राजस्तान इसका ठीक है चलिए अब बात करते हैं देखिए आज की का रंटा फिर की तो पहला को सन्याज का केंद्रे वानी जी उध्व मंत्राले ने किस उध्व को बढ़ावा देने के लिए एक विसेश विकास परिशद की स्टापना की है तो सही आंसर का साइकल उध्व देखे साइकल उद्धो को बढ़ावा देने के लिए ही एक विसेश विकास परिशद को मंजूरी दी गई है किंद्रे वानिजेओं उद्ध्यों बंतरा लेके दुवारा ठीक है चलिए देखे ये परिशद क्या होगी एक मरलबी जो परिशद को मंजूरी दी गई है तो ये एक तेवी सदस्य परिशद होगी और इसकी अद्धेख्सता जो है DPIIT जो है डिपार्टमेंट उसके दवारा इसके अद्धेख्सता की जाएगी इसमें तेवी सदस्य होंगे ठीक है ये ध्यान रखियेगा चलिए देखे इसका उद्धेश से क्या होगा इसका उद्धेश वानिज जी उद्ध्यों मंत्रा लेकि हमने बात की है तो इसकी जो वरत्मान में जो मंत्री है को नहीं पी उस गोईल है यह मंत्री भी आप ध्यान रख लीजिएगा ठीक है चलिए नेक्स्ट अपडेट देख लेते हैं अपना निम्न में से किसने एक उनलाइन बाल यून उत्पीडन वैस सोचन रोकथाम यूनिट की इस्तावना की है तो यह की है सी बी आई ने देखिए यहां पर हम बात कर रहे हैं सी बी आई पहले तो हम जान लेते हैं सी बी आई जो है इसका फुल फूम होता है सेंटल ब्यूरो इसी ने ये एक स्पेशल यूनिट क्रियेट की है बनाई है और इसका मक्सद है जो हमारा जो मतलब की जो बाल यून उत्पीडन वगारा से रिल्टेट जो मामले होंगे उसको जो है सोर्ट आउट करना और उनमें कमी लाना जो है इसका मक्सद होगा ठीक है चलिए थोड़ इतने भी जो मतलब की हमारे Union state जो अल्ळतोओं यहां पे जो केंदर साथित प्रृदेश है उन्ही के अंदर ये कारिये करती है। लेकिन अगर यहां पर सरकार, राज्य सरकार अगर चाहे जो मिलब की केंदर सरकार चाहे तो यह जो है इसके अलाव भी राज्य वगारा में भी जो है अपना कारिये करती है ठीक है इसका headquarter वैसे नई दिल्ली में है आप ध्यान रखिएगा और जो इसके इस्तापना हुई थी 1963 में हुई थी और वरत्मान में जो मतलब की इसके जो चेर्मेन है वो है रिक्सी सुकला रिक्सी सुकला जो है इसके वरत्मान में चेर्मेन है ठीक है नेक्सट अपडेट अपना देखिए कहां यहां पे देखिए किस दिन को राश्टी प्रेष दिवस के रूप में मनाय गया है यह मनाय गया था जो भारत प्रेस परिसद है उसी ने 16 नॉम्बर 1966 को अपना जो कारिय है ओफिस कारिय हो सुरू किया था ठीक है तो इसी लिए यह मनाय जाता है यहाँ पर मैंने आपको बताया कि जो भारत प्रेस परिसद है उसकी कारे सुरुवात के उपलक्स में मनाए जाता है तो मैं भारत प्रेस प्रिसित की बात करूँ तो देखिए इसके अंदर जो है एक अध्यक्स सहीद 28 सदस्य होते है और इसका जो अध्यक्स होता है वो होता है जो सुप्रिम कोर्ट का रिटाइड जोता है नायदिस होता है वो इसका जो है अध्यक्स बनाए जाता है उसको ठीक है नेक्स्ट अपडेट अपना देखिए निम्न में से किस सहर में आदी महत्सव 2019 का आईजिन केंद्रिय जन जातिये मामले मंत्राले दुआरा किया जा रहा है तो ये किया जा रहा है चुनाई दिल लिया वहीं पे ठीक है आदी महत्सव और अर बार आईजित करवा जाता है एक सालाना महत्सव है और इस बार भी ये जो है 16 से और 30 नवंबर के 20 में आईजित करवा जा रहा है ठीक है चलिए आपका बता दे कि इसका उद्गाठन है रिसेंटली जो ग्रहमंत्री अमित साह है उनके दुआरा इसका उद्गाठन किया गया है ठीक है अमित साह के दुआरा इसका उद्गेश यही कि जो जन्जाती संसकरती है साथ ही जो सिल्पकला है बोजन है जन्जाती है ठीक है उनका प्रदर्शन करना ही इसका मक्सद है ठीक है फिर देखिए नेक्स्ट को सने अपना निम्ण में से किसने निष्टा का नामक विस्वे का सबसे बड़ा अध्यापक सिक्सा प्रशिक्षन कारेकरम लौंच किया है तो यह क्या है जम्मू कस्मीर में रिसेंटली जम्मू कस्मीर ने भी जो है यह निष्टा कारेकरम लौंच किया है जो कि विश्वे का सबसे बड़ा अध्यापक सिक्सा पर्शिक्षन कारेकरम है ठीक है चलिए देखे आपको बता दे कि यह जो है एक राश्टिये प्रोग्राम है जिसका उद्देशे देश में लगबग 42 लाख से भी अधिक लोगों को टीचर्स को जो है शिक्सको को पर्शिक्षन देना ही इस प्रोग्राम का में वक्सद है ठीक है इसका नाम है निश्टा इसका सोट फोर्म है निश्टा ठीक है ध्यान लखिएगा चलिए अगला प्रिट देख लेते हैं अपना निम्ण में से कहां पर अंतराष्टी योग सम्मिलन का आयूजन किया जा रहा है तो ये किया जा रहा है अपका मैसूर करणा टक में देखे यहां पर जो आयूश राज्य मंत्री है जिनका नाम है स्रीपद नाइफ इनी की द्वारा इसको रिसेंटली इसका उद्गर्ण किया है अंतराष्टी योग सम्मिलन का मैसूर के अंदर चीक है और इस बार जो इसका थीम है यानि की विसे था वो था योग फोर हार्ट केर योग फोर हार्ट केर जो है इसका थीम है इस बार का इसके अंदर 700 से ज़्यादा जो राष्टिय और अंतराष्टिय प्रतिनी दिध हैं वो इसमें भाग ले रहे हैं और ये पांचवा एडिसन है इसका ठीक है इस बार पांचवा संसकन है ठीक है ये जीज़ आप ठेहन रखेगा अंतराष्टिय योग संबिलन वैसे अंतराष् रक्सा मंतरी राजनास सिंग ने दिबांग घाटी में सिसेरी नदी पुल का उद्गाटन किया है जो इस्तित है तो ये कहां इस्तित है सिसेरी नदी पुल ये है अरुनाचल प्रदेश में देखें अरुनाचल प्रदेश में जो है ये 200 मिटर लंबा पुल जो है इसको नि अरुनाचल प्रदेश में जो दिबांग गाटी है और जो सियांग है इन दोनों को जो है connectivity प्रदान करेगा बाकी यहां पर रोनाचल की बात कर रहे हैं तो इटा नागरियां की capital है ठीक है ओर जो करन यहां की जो मतलब की CMA हो है पेमा खांडू पेमा खांडू यहां के मुख एक्सपो 2019 कारे करम में गोल्डन लीफ अवार दिया गया है तो ये दिया गया है तामभाखु बोर्ड ओफ इंडिया को important question है दिखी जो यहाँ पर आपको बता दे कि जो तामभाखु बोर्ड ओफ इंडिया है इसी की जो मिनलब की कारे कारे निदे सक है के सुनीता वरतमान में कारे कारे निदे से कौन है के सुनीता ठीक है इन्ही को ये आवार जो है दिया गया है और दूसरी बार जो है तामभाखु बोर्ड ओफ इंडिया ने ये आवार प्राप्त किया है इस से पहले 2014 में भी यही आवार इसको दिया गया था तमभाखु बोर्ड ओफ इंडिया को ठीक है तो ये चीज़ ध्यान रखिये गया निदर लेंड में इसको दिया गया है देखे क्यों दिया गया है तो आपको बता दे कि भारत में जो जेविक तमभाखु बादन है उसके लिए कई सारे विविन ने जो है कारिये प्रियास किये गया है इसके दुआरा और इसी लिए जो है इनको ये पुर्षकार दिया गया है तमभाखु बोर्ड ओफ इंडिया को ठीक है चलिए नेक्स्ट अपडेट अपना देखिए सेयुक्त राश्टर बाल कोस यानि कि योनिसेप दुआरा जारी रिपोर्ट के अनुसार भारत किस बिमारी के खारण होने वाली मोतों में दूसरे इस्तान पर है तो आपका अन्सोर निमोनिया देखें निमोनिया से होने वाली मोतों में भारत जो है दूसरे इस्तान पर कि कह सकते हो कि सबसे ज़्यादा जो निमोनिया की मोत होती है वो सबसे ज़्यादा होती है उसके अंदर कहां पर यह होती है आपकी जो यहां पर नाइजीरिया है ठीक है सबसे ज़्यादा तो नाइजीरिया में होती है और दूसरी सबसे ज़्यादा होती है हमारे इंडिया के पहले इस्तान पर है नाइजिरिया दूसरे इस्तान पर इसमें भारत दिखे आपको बता दे कि 2018 के अगर मैं बात करता हूं इस रिपोर्ट के नुसर तो लगबग एक लाग 27,000 से ज़ादा जो है लोगों की मृत्ति हुई है विश्वा में निमोनिया की वज़़ से और आपको बता दे इसके अंदर जो है माणने वालों में जो अधिकान जो है मौत वो किसकी है दो साल से कम के जो बच्चे है उनकी है इसके अंदर सब ज़़दा मौत होने की संके ठीक है तो आपको यहाँ से पता चली गए कि यह निमोनिया मोस्टली जो है छोटे बच्चों के अंदर होता है ठीक है चलीए नेक्स्ट अपडेट देख लीजिए अपना जो आज की क्वीज है इसका अंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना है करसन है कि निम्न में से कौन विश्व बैंक के तेरवे अध्यक्स बने हैं जो भी सही अंसर आपका नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिएगा सुगाई ये थी आज की करंड़ फिर आई होप आज की ये वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी तो इस वीडियो को जादा से जादा लाइक और सेर कीजिएगा और आगे के अपटेट्स के लिए चैनल को सबस्क्राइब करके बेल आइकन भी दबा लीजिए थेंक्यू सो मच पर वचिंगास धन्यवाद